अलीगड के थाना त्रॉली लाके के गाउं लोहा गड निवासी रोहित ने अपने बच्चों को और पत्नी के साथ आकर स्स्पी दफ्तर पर गुहार लगाई है कि सहाब गाउं के ही तीन दवंगों ने खेश से वापस लोड़ते वक्त मारपीट करते हुए पॉकेट में रखे भैस खरीदने के लिए 47,000 वा अन्य सामान लूट लिया चीक पुकार की आवाज पर घर के सदस बचाने के लिए पहुँचे जिन में छोटे भाई की गरवती पत्नी भी पहुँची थी आरोपी दवंग अंगर्द दुरगेश और पुषपेंद्र द्वारा मारपीट के दोरान छोटे भाई की गरवती पत्नी को भी कोक में चोट लग गई जिसके चलते उसके दर्द शुरू हो गया घड़ना की जानकारी जब प्लिस कंट्रोल रू जबने की धमकी भी दे रहे हैं उनका कहना है कि प्लिस से उनकी अच्छी खासी साड़ गाठ है कहां से आई अब लोगर गांसी कों से थाना लगता है क्या मामना लेकर आप यहां से था पर गाय दिलाई थी मैं अपनी मान से काम आए गाह से मेरा गुजारा नहीं हो रहा है मुझे बैस दला दू उससे मैं गुजारा करूंगी तो मैंदम मेरे शाहिए पैसे देख देख कि अख़े अनने कि ह पेष्ड आपसे लॉट क्या ख़रे है वह लोग जुर्ओं fascINA पड़िकों कर दियते अपनी दर्वासर पई इनको घिल ल्ई और पैसे तो मैडम यह इनकी मेंडम वहां तो मेंडम वहां से चले आए इन्हों ने पहर आखे बताएं कि हम लोग गए तो मेरे पर मानने चुपट गए मैं घरवत्ती हूँ मैडम तो मैडम मेरी पिताई की वा यह क्या दी कि अगर तु थाने चौकी जाएगी तो साली तुझे जान से मान देंगे वो आहाल करेंगे तेरा जो देखने वाले भी ड़ जाएं कि हां किसी ने पिसी का हाल किया है और किसी से तुने अगर सिकाश की आधेज कर देंगे खब क्या ना में तुम्हारा कहां से आए लोहगर दाऊ से खाना कौन साइगा थाना आतरह लिए तुझे